Hi guys, welcome to learn English with Nazma. आज की क्लास होने वाली है कुछ इम्पोर्टेंट वर्ड्स के ऊपर। जी हाँ, कुछ ऐसे महत्वपूर्ण शब्द जो अंग्रेज़ी बोलने के सफ़र में गाहे बगाहे इनकी भेंट आपसे हो ही जाती है और इनकी भेंट, इनकी दोस्ती आपके अंग्रेज़ी बोलने के सफ़र को और भी आसान कर देगी। चलिए तो फिर देर किस बात की, तो ये कुछ सबसे महत्वपूर्ण शब्द हैं, इन्हें हम कैसे सीखेंगे। सबसे पहले तो हम इनका प्रोनाउंसिएशन देखेंगे, यानी उनका उच्चारण कैसे करते हैं। सेकंड, हम उनका मीनिंग देखेंगे, यानी हम उनका अर्थ जानेंगे। थर्ड, एग्जाम्पल, यानी हम उदाहरणों के साथ समझेंगे। सबसे पहला जो वर्ड है वो है ए। ए, इसका जो मीनिंग रहेगा वो रहेगा एक। इसे हम आ भी बोलते हैं, इसे हम ए भी बोलते हैं। तो चलिए इसे एग्जाम्पल के साथ देखते हैं। जैसे मैंने बोला देयर इज़ अ बुक, वहाँ एक पुस्तक है। देयर इज़ अ बुक, वहाँ एक पुस्तक है। नेक्स्ट देखते हैं for, for F O R for, इसका जो प्रोनाउंसिएशन रहेगी वो रहेगी फोर। इसका मीनिंग रहेगा लिए। जहाँ पर भी लिए के सेंस में बात होगी तो वहाँ पर हम इंग्लिश वर्ड फोर यूज़ करेंगे। चलिए उदाहरण देखते हैं। जैसे मैंने बोला फॉर यू, तुम्हारे लिए। फॉर यू, तुम्हारे लिए। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है ऑन, ओ एन ऑन, इसका मीनिंग रहेगा पर। ऑन का मीनिंग रहेगा पर। जैसे मैंने बोला on the table, on the table यानी मेज पर। आ गया ना यहाँ पर मीनिंग ऑन का, ऑन द टेबल यानी मेज पर। नेक्स्ट देखते हैं ऑफ, ओ एफ ऑफ, इसका मीनिंग रहेगा का। ऑफ का मीनिंग का। जैसे कवर ऑफ बुक यानी किताब का कवर, कवर ऑफ बुक किताब का कवर। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है it, it I T it, इसका मीनिंग है यह। इट का मीनिंग यह। जैसे इट इज़ माई पेन, यह मेरा पेन है। इट इज़ माई पेन, यह मेरा पेन है। नेक्स्ट वर्ड है टू, टी ओ टू, इसका प्रोनाउंसिएशन रहेगा टू और इसका मीनिंग रहेगा से। टू का मीनिंग से। जैसे मंडे टू फ्राइडे, सोमवार से शुक्रवार। मंडे टू फ्राइडे, सोमवार से शुक्रवार। हमारा नेक्स्ट वर्ड है आई। आई की जो प्रोनाउंसिएशन रहेगी वो रहेगी आई, इसका मीनिंग है मैं।
जैसे I am a student, मैं एक छात्र हूँ। I am a student, मैं एक छात्र हूँ। नेक्स्ट वर्ड जो है वो है दे। दे की प्रोनाउंसिएशन दे, इसका जो मीनिंग है वो वे भी होता है और उन्होंने, दोनों सेंस में हम इसका यूज करते हैं। इसका एग्जाम्पल देखिए, दे डिड इट, उन्होंने ये कर दिया। यहाँ पर इसमें दे का मीनिंग है उन्होंने, दे का मीनिंग उन्होंने, दे डिड इट, उन्होंने ये कर दिया। नेक्स्ट वर्ड है and, A N D and. इसका जो मीनिंग है वो और भी होता है और तथा भी होता है। जैसे चॉकलेट एंड बिस्किट, चॉकलेट और बिस्किट। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एट, ए टी एट। इसका जो मीनिंग है वो है पर। जैसे ही इज एट होम, वह घर पर है। ही इज एट होम, वह घर पर है। हमारा नेक्स्ट वर्ड है B, B E B, B का मीनिंग होता है होना। जैसे इट कैन बी, यह हो सकता है, होना या होना, हो, इसका मीनिंग एक रहेगा, इट कैन बी, यह हो सकता है। नेक्स्ट वर्ड है इन, आई एन इन, इसका मीनिंग होता है में। इस एग्जाम्पल्स के साथ देखते हैं। इट इज इन बैग, यह बैग में है। इट इज इन बैग, यह बैग में है। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं that, T H A T that. That का मीनिंग होता है वह। जो वस्तु या जो कोई भी चीज़, कोई सामान, कोई जगह है, अगर दूर है हमारी नज़रों से तो हम उसके लिए यूज़ करते हैं दैट, और अगर वो हमारे पास में है तो हम उसके लिए यूज़ करेंगे दिस। तो यहाँ पर दैट है, दैट का मीनिंग हुआ वह। जैसे दैट इज़ माई स्कूल, वह मेरा स्कूल है। दैट इज़ माई स्कूल, वह मेरा स्कूल है। नेक्स्ट वर्ड है एज, ए एस एज, इसका मीनिंग होता है जैसा। जैसे डू एज आई से, जैसा मैं कहता हूँ करो। डू एज आई से, जैसा मैं कहता हूँ करो। नेक्स्ट वर्ड है are, A R E are, are का मीनिंग होता है है। जैसे वी आर स्टूडेंट्स, हम विद्यार्थी हैं। वी आर स्टूडेंट्स, हम विद्यार्थी हैं। नेक्स्ट वर्ड है you, Y O U, you, इसकी प्रोनाउंसिएशन रहेगी यू। इसका मीनिंग होता है तुम या फिर आप। जैसे यू कैन गो, आप जा सकते हैं। यू कैन गो, आप जा सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है इज, आई एस इज, इसका मीनिंग होता है है, इसका मीनिंग है। जैसे ही इज अ स्टूडेंट, वह एक छात्र है। ही इज अ स्टूडेंट, वह एक छात्र है।
नेक्स्ट वर्ड है बाय, बी वाई बाय, इसका मतलब होता है द्वारा या फिर से। जैसे गो बाय ट्रेन, इसका मीनिंग हो गया या तो ट्रेन से जाओ या फिर ट्रेन द्वारा जाओ, इसका मीनिंग एक ही है। गो बाय ट्रेन, ट्रेन से जाओ या फिर ट्रेन द्वारा जाओ। नेक्स्ट वर्ड है with, W I T H, with, इसकी प्रोनाउंसिएशन रहेगी विद, इसका मीनिंग होता है साथ। जैसे गो विद हिम, उसके साथ जाओ। गो विद हिम, उसके साथ जाओ। नेक्स्ट वर्ड है from, F R O M, from, इसका मीनिंग होता है से। जैसे आई एम फ्रॉम पानीपत, मैं पानीपत से हूँ। I am from Panipat, मैं पानीपत से हूँ। नेक्स्ट वर्ड है द। द, इसकी प्रोनाउंसिएशन होती है द। इसका कोई मीनिंग नहीं होता, इसका यूज़ हम वहाँ करते हैं जहाँ हम किसी वस्तु को बेहद खास बताना हो, यानी किसी वस्तु को बेहद खास बताने के लिए हम द का यूज़ करते हैं। जैसे द कार इज़ रेड, यहाँ पर किसी स्पेसिफिक कार की बात हो रही है, इसलिए हमने कार से पहले द का यूज़ किया है। द कार इज़ रेड, यानी कार लाल रंग की है। नेक्स्ट वर्ड है और, ओ आर और, इसकी प्रोनाउंसिएशन रहेगी और, और इसका मीनिंग होता है या की सेंस में, या तो ये या फिर ये। जैसे मोबाइल और कंप्यूटर, यानी मोबाइल या कंप्यूटर। नेक्स्ट वर्ड है have, H A V E, इसकी प्रोनाउंसिएशन रहेगी हैव और इसका मीनिंग होता है पास। जैसे आई हैव अ बुक, मेरे पास एक किताब है। आई हैव अ बुक, मेरे पास एक किताब है। नेक्स्ट वर्ड है वॉज, डब्ल्यू ए एस वॉज, इसका मीनिंग होता है था। ये पास्ट सेंस में यूज होता है। जैसे I was in the room, मैं कमरे में था। I was in the room, मैं कमरे में था। नेक्स्ट वर्ड है his, H I S, his. ये किसी मेल की सेंस में यूज़ किया जाता है, जहाँ पर हम किसी मेल की बात कर रहे हों तो वहाँ पर हम हिज का यूज़ करते हैं। इसका मीनिंग रहेगा उसका या फिर उसकी। जैसे दिस इज़ हिज पेन, यह उसका पेन है। दिस इज़ हिज पेन, यह उसका पेन है। Thanks for watching.